नमस्कार दोस्तों प्रोभाशी कपल के और एक नए वीडियो में आप लोगों को स्वागत है आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कोजागरी लक्ष्मी पूजा कोजागरी लक्षमी पूजा है अमारे बिंगॉली रिलिजियान में जो लक्षमी पूजा होता है उसे कोजागरी लक्षमी पूजा कहा जाता है और हमारा जो लक्षमी पूजा है वो वान एन अनली एक ही लक्षमी पूजा है जो बिंगॉली साल भर में एक बार करते है वो प पुर्णीमा आता है उस पुर्णीमा में होता है और दिवाली में हम लोग लक्षमी पूजा नहीं करते है दिवाली में नॉन बिंगॉली और नॉर्थ इंडियन और अदर डिजन के लोग करते है वो अलग है उसमें कुछ-कुछ बिंगॉली कम्यूनिटी हमारे में से जो मतल नॉन बेंगोली का दिवाली लक्ष्मी पूजा है वो टोटली डिफरेंट है हमारा बिधी हमारा स्टाइल हमारा नियम बहुत जादा महत्पूर्ण है बहुत कुछ जवरत होता है उसमें तो यह जो है यह नारियल का लड्डू है यह बनाया जाता है हमारे कोजागडी लड्डू कहते हम लोग इसे लड्डू नहीं कहते इसे नार्ण काvisor इसे बोलता है नार्क ले नार्ण I nano night और एक दुर्गपूजा मंडब जहां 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 दुर्गापूजा हैं आखेड़ी लेक्ष्मीपूजा परना सिवे पूरे पंडाल को डिजमेंटल किया जाता है और हमारे कोलकाता का जो बजार है बिंगोल का जो बजार है वो फिक्स्ट है दिली के जैसे वैसे सेटरड़े संडे फ्राइडे वाले फ्रिक्वेंट बजार नहीं है यहां पे फिक्स्ट बजार का एरिया बना हुआ है और वहां पे सुबा से शाम रोज बजार बैठता है औ यहां पर 24 into sevenidaar होता है से सोंबा जार, यहां पर इसा करके नहीं होता हूँआ हमारे हैंग एक यह भजार होता है। तो फिलाल यह सब सबजी है देखिये और आज 17 October को हमारे लक्ष्मी पुजा पुजा करदी लक्ष्मी-पुजा स्पेरो का जाता है बिंगॉली में हम लोग बोलता है चोडाई पाकी मतलब चराई पंची हिंदी में आप लोग क्या कहते हो मुझे पता नहीं यह धीरे-धीरे रेयर होते जा रहा है टेलीफोन टावर्स और नेटवर्क्स के लिए देली में तो देखने को मिलता ही नहीं लि नहीं पहले सेटे करेखना पढ़ता है और डबल दाम में मिलता है हम और यहां पर ज़ादा सबजी खाते हमारे बिंगॉल म में जितना सबजी मिलता है उसका मतलब क्या बताक। harap 50 percent भी दिली में नहीं मिलता है डिल्ली में वहारा टोबी टोब्हों के य Intelli में छосьना हैं लेकिन कॉमुन सब्जी 1 की सब्जी चलते एक यह सब्जी in Chubing छोबे आने वहारा होघायर जाता है हुं और इक सब्जी दीखता है बेंगॉली स्टेट इसलिए हमारे यहां फेस्टिबल होता रहता है और यह है टूनी फूल यह टूनी फूल के भीना हमारे कोजा कोड़ी लक्षमिपूजा कभी संपन्न नहीं होता है कोजा कोड़ी लक्षमिपूजा में टूनी फूल देना मेंड़ी है तो यह टूनी फूल से ही हमारे पूजा शंपन्न होता है और यह सारे चीज है जो हमारे लक्षमी पूजा में जहुरत होता है यह देखिए लोटस 24 x 7 level in Kolkata तो यह लक्षमी के मूर्ती मिल रहा है यहां पर जो जो घर में जाके मूर्ती पूजा करेंगे उनके लिए मेरे घर में तो अल्लेडी लक्षमी स्थाफिते लक्षमी के पीतल के मूर्ती फिलहाल मेरा बजार हो चुका है अभी मैं आ चुका हूँ के दुर्गा पूजा मंडब के सामने जो पूजा मैं पलो को दिखाए था विसरजन के टीजर भी बनाया था फूल विसरजन में दिखाऊँगा ज़रूर देखिए दुर्गा विसरजन तो हो चुका है और मा लक्षमी का मूर्ती फिर से लाया गया है कोजागरी लक्षमी जाएगा यह नियम है हमारे बेंगॉली रिलीजियन में जो अलग हिंदु नियम से बहुत जादा ही अलग है और इसी दिन हरे घर में भी कोजागरी लक्षम पूजा देना मेंडिटरी है हमारे लक्षम पूजा कोजागरी लक्षम पूजा होता है नॉन बेंगॉली इसका दिवाली होता है दिवाली जो होता है वो होता है नरका सूर ने जब महालक्षमी को हरन करके ले गया था तब महाकाली जाके महालक्षमी को बचाया था तब महालक्षमी को महाकाली आशिवाद दिया था इसी दिन आपका दिवाली मनाया जाएगा धन को शंगरशित किया जाए जो नियम है, वहाँ से जो बिदी बनता है, वहाँ से जो कैलेंडर बनता है, वहाँ से जो तीथी बनता है, पूजा का नियम बनता है, उसको हम लोग बेंगॉली एंड एसमीज फॉलो करते हैं, देखिए यह है महुसीम, जो सबजी है, यह सीम का थोरा सा अलग प्रजाती है, यह है थोर इसे थोर कहते है इससे नाव भी बनता है जो मालक्षमी को दिया जाता है पूजा में आज के दिन और यह है ओल कोचू यह सब मैं बेंगॉली नाम बोल रहा हूं I don't know the Hindi अट-एसे कहते ओल कोचू इसके बाद अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूं इसे कहते है चाल कुम्ड़ा यह भी दिली में बहुत रe रेयर मिलता है और और फिर यह है पेठा इसे हम लो में बेंगॉली में खुम्ड़ा कहते है यह बेगन और यह जो वाइट कलर का दीक रहा इसे कहते है methe morbidi आ नम है अभी जो ढीक आनोक वह तुल मैं आपको प्रड्व दिखाया था यह आप्रन डिकांद कह 20 एक 모양 अगदम निचे रहता है ना अगदम जो फेर्ण बंता जो राना के तरफ कह थे ओक और या नाडीम देखिए लिए अप लोगСар помогrom यह है मुली का साग और देखिए यह है हमारे बिंगॉल मतलब कोलकाता का लवकी हमारे लवकी ऐसे होता है दूसरे स्टेट जैसे मैं डिली में रहता हूं तो अहां पर लंबा-लंबा कैसे बनाते बता नहीं यह है भिंडी और नीचे वह भी है अपका पपीता और जहींगा भ देखिए मैं आपको सारे सबजी दिखा दिया दिली में यह सब सबजी बहुत ज्यादा रेयर है और देखिए मैं आपको सारे सबजी दिखा दिया दिली में यह सब सबजी बहुत ज्यादा रेयर है और महेंगा भी है पैसा देने के अबाद आता है वहां के लोग कॉमून सब्जी यादा खाते है लेकिन हमारे बिंगॉल में दिल्ली वालों से जादा 50% जादा एक्ष्टा सब्जी अवेलेवल है जो आप लोग दिल्ली वाले नाम सुने ही नहीं या देखे भी नहीं कभी दो पता चलेगा जो भी है तो यह आज है गारु संक्रांती और गारु संक्रांती के दिन बिसिकली मैं आपको बता था पुरवच के शांती के लिए डाल बनाया जाता है उस दाल में इतने सारे सबजी मिला आना पड़ता है यह पूरा-पूरी वेज दाल और यह केला है इस लो में लक्ष्मी का घट बेढ गाहता है वो भी नहीं मैं एक को दिखा हूंगा तो वह लो ख्वी ले गढम में ईना मैं और समझने के लिए बेंगौल आना पड़ेगा उतना डेफिनेशन में अभी बता नहीं पाऊंगा देखिए लक्षेंपुजा के लिए बहुत सारे दुकानिया पे बैठा है और जितने भी दुरुगा पुजा मॉंडब है यह और एक दुरुगा पुजा मॉंडब है यहां रोड क्लियर हो जाएगा तो इस नियम से हमारे बेंगौली चलते हैं दिवाली के टाइम में हम लोग काली पुजा करते हैं क्योंकि जैसे हम कामाक्षा काली के हिसाब से हमारे धर्म को मानते हैं और हमारे सब कुछ वहां से ही बनके आता है तो इसलिए दिवाली में हम कोजागरी लक्षमी पूजा में हर एक बेंगोली के घर में ऐसे सजा जाता है माल लक्षमी के पैर पेंट किया जाता है कीचेन में बेडरूम में पूजा रूम में घर के इंट्रेंस में और ऐसे ही हमारे कोजागरी लक्षमी पूजा का शुरुआत होता है तो हर जगा बेद फूल और लक्षमी के पैर और अलग लग चीतर बना के रखा हूं और हर एक घर में ऐसे सचता है ऐसे चीतर बनता रहता है कोजागरी लक्षी पूजा में कोई-कोई घर में बड़ा मूर्ति लाके पूजा होता है विशरजन भी होता है और जहां-जहां महां लक्षमी पूजा रूम में भी ऐसे चीतर बनाया गया है और इसके अंदर हमारा पूजा रूम भी है और यह पूजा रूम में भी देखिएगा यहां पे भी मैं चीतर बना के रखा हूं तो इसलिए मालक्षमी का पैर बना के रखा हूं और धान का गड़ी धान का जो स्टिक्स होता है तो देखिए हमारे यहां पे आलपना लग चुका है चित्र लग चुका है और यह होता है लक्षमी के घट यहां पर पेंट किया जाते है लक्षमी के पाव और धान के घड़ी फूल बनाया जाते है वहां पे तामर का घट बिठाया जाता है और नारायन देव को पेंट किया जाता है सिंदूर से उसके उपर पान के पत्ते, पांच पत्ते वाला आम के पत्ते और यह काठाली केला टूनी फूल और अलग-अलग फूल अंदर में हर्तकी और सूपाडी और पानी डाल की घट भी डाया जाता है, एक हपते के लिए फिर जैसी थर्डी आएगा, घट को फ पिंगौली पुजा का नियम ऐसे ही है बहुत निष्ठा और बहुत नियम पालन करके होता है लक्ष्मी पांचाली पढ़ा जाता है लक्ष्मी का पांचाली होता है उसको पढ़ा जाता है हर एक घर में हर एक महिला मा बहन सब मिलके पढ़ते हैं और देखिए हमारे लक्ष्म और हमारे जो दिल्ली वाले गोपाल और राधारानी गनवती पपाग मतलब मेरा गोनू छुट गोनू दादा ये सब भी यहाँ पे बैटे हुए है और यहाँ पर प्रसाद भी दे चुका हूँ यह है देखी आता यह जो फूरूट है यह बिंगॉल में एवेलेवल है दिल्ल इपकारी मतलब महत्तपुर्ण होता है तो यह भी हम मालक्ष्मी को और बाकी भगवानों को भी दे दिये है खाने के लिए और देखिए हमारी गोपाल जी राधारानी जी का भी धाली है इसमें भी बहुत सारे फूरूट दिया जाता है यह मैं आपको शुरुआत में दिख जाएगा फिलहाल यहां पे हमारे पूजा के लिए भगवान के खाने के आइटेम सब कुछ सच चुका है और धीरे धीरे हम लोग पूजा के तयारी भी कर रहे है को जगरी लक्षी पूजा का भोलेनात के सर पे जो यह फूल है इसे कहते है निलकंड फूल यह दिल्ली में आवेलेविल नहीं है रेर है बिंगोली एडिया में मिलता है फिर भी सुखा सुखा और मेहंगा बीना लिकंड फूल का बिंगोली का शिप पूजा संपन नहीं होता दिली में मैं एक बार लिकंड फूल पूचने गया था किसी को पता ही नहीं वर्ट दे हैल is the दील कंड फ भास्ट है वहां पर लाइफ लिमिटेड है लोग पैसे के पीछे ही भागते हैं लाइफ नहीं है और यह है जौबा फूल यह जौबा फूल के बिना महा काली मा दुर्गा मा शितला मा शंतो सीमा का पूजा शंपन्न नहीं होता हमारे बेंगोले रिलिजियार में कोई भी महा काली के बड़े मंदीर जैसे कामाक्षा काली तारापीट काली गाड जितने भी बड़े है बिना जवा फूल का महा काली का पूजा होगा नहीं और दिल्ली में यह फूल मिलता ही नहीं आदे से ज्यादा लोग यह फूल के नाम तो सुना ही नहीं और देखा भी नहीं होगा हाँ बिंगॉली एरिया में बिंगॉली मंदिर में दिली में मिल सकता है वो लोग जरूर इसको कलेक्ट करके रखता है और महंगा बेचता भी है को व्हांचो पया कि घपора, तो कि ऐसे होग्वा कि पैना अता में कि पता अंता है, मुझे बहुत बुरा लगा। अंता में आठ साल अत्म पाइ़ जोय नहीं, इस पूझ के बजय से. ये फूल के बिना हमारे बेंगॉली का काली पूजा कभी संपन्न नहीं होता मादुर्गा पूजा भी संपन्न नहीं होता हम लोग महा के पूजे करते हैं हम लोग राम का पूजा नहीं करते नॉन बेंगॉली से नॉर्थ इंडियान जैसी राम बोलने से सोचता है और जिसे मैं बताया था यह टूनी फूल है वाइड कलर का बिना टूनी फूल का महालक्षमी कोजागरी महालक्षमी पूजा कभी संपन नहीं होता कोजागरी पूर्णीमा में होता है यह दुर्गा पूजा के बाद वाले यह पूर्णीमा है और वो ही हमारे बिंगॉली का one and only लक्षे पुजा है जो grand manner में all over बिंगॉल में होता है और कहीं पे नहीं और दिवाली में non-Bengalis लक्षे पुजा करते हैं जो हमारे पार्ट नहीं होता और इसके उपर पान के पत्ता चराया गया है नारायन को पेंड किया गया है सिंदूर से और काठाली केला और उपर में पांच पत्ते वाला आम पल्लब रखा गया है और नीचे हर्ते की सूपारी और पानी से घट को बिठाया गया है ये घट एक हपते के लिए कोई भी हिला सकता थर्स डे नेश्ट विग जाके फिर इसको चेंज करना पड़ता है सब कुछ तो फिलाहल मैं आपको बताई दी हमारे लक्षिम पुजा कैसे होता है और नोन-मेंगोली जैसे भेज-भेज-भेज-भेज करते रहता है हमारे बेंगोली भेज ट्रेट नहीं है हमारे जो राम के मंदिल में नहीं होता तो इसलिए नोन-मेंगोली जो राम को मनते वो बेज काते लेखिन मा को मनने वाले नोन-मेज काते तो यह है पानीफल ये भी दिल्ली में बहुती रेर मैं देखा हूं यह हमारे बेंगोल में 24 x 7 अवेलेवल है और यह बहुती सेयत के और घर में हमेशे हमारे अवेलेबल रहता है तो यह पानी फल हम लोग खाते रहते हैं बेंगॉल में अब लोग आगर आकर रहोगे तो आपको पता चलेगा अगर दिल्ली के कोई बेंगॉल में आकर रहोगे कि आप उहां पर जो लाइफस्टाइल भीटाते थे उससे बहुत बहुती जादा भी आश बहुती ही बहता रूर्ष लाइफस्टाइल कोफो फोलकॉतामे मिलेगा दिल्ली में भी एक दूसरे के साथ किपका हूँआ है बिंगॉल में वह नियम नहीं है एक घर के साथ दूसरे घर कभी चिपक Ny discipline का और मूने है और दोनों घर के अंदर तो इसका नाम नारू से ही प्रचलित है और हम लोग इसे नारूई कहते हैं अभी हमें देख दूसरे स्टेट भी इसे बनाने लगे और अपने हिसाब से नाम देने लगे तो फिल हाल देखिए यहां पे मूरी से भी बनता है मूरी मतलब जो हम लोग हिंदी ओलने वाले मुर्मुरा कहते हो और चूरा से चूरा मतलब हम लोग बेंगोली में चीरा कहते हैं उसे भी यहां पे गोल गोल चूरा का मुआ बनता है उसे मुआ कहते हैं यह देखिए खोई खोई घूर के साथ मिला के बनाया जाता है इसे भी महालक्ष्मी को दिया जाता है तो फिलाल यह सब महालक्ष्मी पूजा में चराय जाता है हमारी यहां पे कोई भी पूजा है महालक्ष्मी पूजा, गोपाल पूजा, कृष्न पूजा तो सब पूजा में हम लोग यही देते है तो हमारी यहाँ पर कृष्णपुजा का नियम भी नितनन्द महाप्रभू और चेतनन महाप्रभू के हिसाब से है क्योंके हम लोग बेंगॉल से बिलंग करते है जो यहाँ पर मायापूर इश्कॉन बनाया था दुनिया का दूसरा इश्कॉन आफ्टर बिंदवन का हमारे यहाँ पर लाइफ बहुती वास्ट है और बहुती फ्लेक्सिबल है ओपन है यह देखिए संदेश यह काजू और नारियल से बनाया संदेश है यह मैं महालुक्ष्मी को चराऊंगा अभी और मेरे मम्मी दिरे-दिरे पूजा करने बैठ रही है यहाँ पर पूजा के अभी पूजा करने के लिए बैठेगी फिलाल यहां पर धूप और प्रदीव हम जला दिये है और अभी हमारा खोजागरी लक्षी पूजा शुरू होगा मम्मी लक्षी पचाली पड़ेगी लक्षी पचाली पढ़ने के बाद लक्षी पूजा संबन होगा पर पर जरे कोरिया पनोती कोईलो नारुद मुनी नारयोने फोती कोम आता है का मौन तुमार भी चार चंचर चापुला प्राय फिरी दरे दार इसे कहते है पांच कोलाई पांच अलग-अलग का दाल छोले मूग सब कुछ मिला के इसे बनाया जाता है और जो पूजा के लिए उपपास करके सुभा से है उनको यह खाना पड़ता है पहले महालक्षमी को चराने के बाद और बाकी तुम्हें पहल अपको दिखाई दिया यह बहुत सारे अलग-अलग किसम के फल है खजूर, एपल, उसके बाद पानी फल और यह मिठाई और हनारियल के नारू, तील के नारू, मूरी के मुआ, चीरा का मुआ, खोई, गुर, तो यह सब फगवान को दिया गया था और अल्रेड हमारे घर में पूजा संपन हो चु तीन बार संख को बजा जाता है, घंटा नौन बिंगोली बजाता है, लेकिन बिंगोली डिलीजियन में घंटा बजाने से मालक्ष्मी भाग जाती है, यह हमारा माननेता है, इसलिए लक्ष्मी पुजा में घंटा कासर नहीं बजता, यह देखिए गारू का दाल, मैं आपक कि दुषब कपड़े पेन के पहले ये दाल के साथ चावल मिला के चत पे ये कहीं पे भी जाके कववो को खिलाना है पुड़वपुरिश के आत्मा के शानती के लिए उसके बाद आपको घर में आके फ्रेश हो के तुद को भी खाना है अलग थाली में और थोरा सा पजा के र